दोस्तों Airtel का नंबर है और इंटरनेट आपका बिल्कुल जीरो है, नहीं चल रहा है। स्पीड जो है 25 के बी, तीस के बी, पचास के बी इतनी ही मिल रही है। तो मैं यहाँ पे दोस्तों जो सारी सेटिंग बताऊंगा 4 से 5 आपको करना होगा और मोबाइल फ़ोन में इंटरनेट वाली प्रॉब्लम जो है ना आपकी सॉल्व हो जाएगी। या तो आपके मोबाइल में कभी-कभी ई लिख देता है, बिल्कुल चलता ही नहीं है इंटरनेट, ऐसी भी समस्या है तो वो भी ठीक हो जाएगा। और यूट्यूब पे बहुत सारे लोग आप देखे होंगे वीडियो बनाए हैं जो कहते हैं आपकी स्पीड 200 गुना 500 गुना करा देंगे। मैं कुछ ऐसा नहीं कहूँगा, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगा कि यदि प्रेजेंट में जो आपको स्पीड मिल रही है जैसे 50 के बी या 100 के बी, तो वह स्पीड 400-500 के बी ज़रूर हो जाएगी। मैं इतना आपसे वादा करता हूँ। तो इस पूरी वीडियो को देखिएगा, थोड़ा सा भी स्किप मत करिएगा, पूरी जानकारी सीखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं Android Junction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो। लाइव स्क्रीन पे चलते हैं और सीख लेते हैं ना दोस्तों कैसे कैसे क्या करना है। दोस्तों लाइव स्क्रीन पे हैं, Airtel का इंटरनेट आपका बिल्कुल शून्य नहीं चल रहा है। तो आइए आपको बताते हैं क्या करना है। जैसे आप डेटा ऑन करते हैं तो या तो यहाँ पे इंटरनेट का सिंबल ही नहीं दिखाता है, या तो यूट्यूब वगैरह ओपन करते हैं तो गोल गोल घूमता है या कुछ ऐसा आता है। तो आइए आपको बताते हैं हकीकत कैसे कैसे क्या करना होगा। तो अपने मोबाइल फ़ोन के इंटरनेट को ना आप बंद कर दीजिएगा। बंद करने के बाद मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आइएगा और सेटिंग में आने के बाद कुछ कार्य आपको करना है, जैसे कि एक ऑप्शन होगा SIM card and mobile network का, या फिर हो सकता है केवल मोबाइल नेटवर्क के नाम से ऑप्शन हो, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब आपको क्या करना है, आपके सिम का नाम दिख रहा होगा Airtel, तो Airtel पे क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद कुछ ज़रूरी सेटिंग है जो आपको ऑलरेडी चालू रखना है, जैसे कि यूज वोल्टी का ऑप्शन चालू रहना चाहिए, मेक कॉल यूजिंग वाईफाई का ऑप्शन चालू रहना चाहिए, मोबाइल नेटवर्क पे क्लिक करके ऑटोमेटिकली वाला ऑप्शन ज़रूर चालू रहना चाहिए। यह तीन ऑप्शन ऑन रहना चाहिए। इसके बाद आइए मेन सेटिंग बताते हैं। अब एक्सेस पॉइंट नेम पर जाना है, देखिए यहीं पर है एक्सेस पॉइंट नेम, इस पे जाना है। ऊपर या नीचे कहीं न्यू एपीएन का ऑप्शन आ रहा होगा, हो सकता है कोने पर कहीं थ्री डॉट हो, उस पर क्लिक करेंगे तो ऑप्शन आ जाएगा, या तो नीचे होगा न्यू एपीएन, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। अब क्लिक करने के बाद ये फॉर्म आपको भरना है अपने हिसाब से। अभी मैं आपको बताऊंगा कैसे भरेंगे ताकि आपका इंटरनेट बढ़िया चले और आपका जो सेटिंग है वो अच्छे से हो सके। तो आपको सबसे पहले नेम वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और नेम में आपको अपने कंपनी का नाम देना है, जैसे कि हमारा Airtel है तो Airtel, और इसके बाद अपने कंट्री का नाम जैसे कि I N D I A India देख कर ओके कर दिया। एपीएन पर क्लिक करेंगे, एपीएन पे हम लिखेंगे इंटरनेट फास्ट, क्या लिखेंगे इंटरनेट फास्ट, और ओके कर देंगे। ठीक है, प्रॉक्सी को छोड़ देंगे, पोर्ट पर क्लिक करेंगे और पोर्ट पे हम लिख देंगे 8080 और ओके कर देंगे। यूजर नेम पासवर्ड दोनों को छोड़ देंगे। सर्वर पे क्लिक करेंगे और सर्वर पे हम लिखेंगे W W W dot Google डॉट कॉम और ओके कर देंगे, ठीक है। एम एम एस सी को छोड़ देंगे, एम एम एस प्रॉक्सी को भी, एम एम एस पोर्ट को भी, M C C M N C दोनों छोड़ देंगे। ऑथेंटिकेशन टाइप पर आएंगे और यहाँ पे क्लिक करके पी ए पी वाले ऑप्शन को ले लेना है। अब एक ऑप्शन होगा ए पी एन टाइप का, हम ए पी एन टाइप पर जाएंगे और यहाँ से हम ए पी एन टाइप में लिख देंगे डिफ़ॉल्ट। क्या लिखेंगे? डिफ़ॉल्ट। स्पेलिंग देख लीजिएगा और ओके कर दीजिएगा। ए पी एन प्रोटोकॉल पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे I P V four I P V six वाली सेटिंग को ले लेंगे। ए पी एन रोमिंग प्रोटोकॉल है, इस पर भी क्लिक करेंगे, I P V four I P V six वाली सेटिंग को ले लेंगे। एक ऑप्शन होगा बियरर का, बियरर पे जाएंगे और जितने सारे डॉट है ना, सभी डॉट को हम चेक मार्क कर देंगे, सभी डॉट को, ठीक है। और जब सभी डॉट को चेक मार्क करके हम ओके करेंगे, ठीक है, फिर M V N O type का एक ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे नून वाले ऑप्शन पे क्लिक करके मोर वाली बटन को क्लिक करके सेव कर देंगे। जैसे ही सेव हो जाएगा तो एयरटेल इंडिया के नाम से एक ऑप्शन आएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद बैक आइएगा और बैक आने के बाद जैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन के इंटरनेट को चालू करेंगे, ठीक है, और अब जैसे आप यूट्यूब वगैरह जो कुछ चलाएंगे, ठीक है, देखिए अब होम बटन पे हम आते हैं और आपके सामने ही सारी कुछ स्पीड देखने को मिलेगी, क्या रफ्तार है, कैसा चल रहा है, सब कुछ आप लाइव देखिए। तो वीडियो अच्छी लगी हो ना तो सपोर्ट ज़रूर करिएगा, वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब। दोस्तों बाय बाय।